नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर आप देखो MMTC SHARE ने इस जोन में अपना 52 वीक हाई प्राइस बनाया था। पर दोस्तों उसके बाद आप देखो इस शेयर में लगातार गिरावट चल रही है और कुछ ही समय में ये शेयर 15 प्रतिशत से भी ज़्यादा नेगेटिव में आ गया है। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं करने वाला हूँ MMTC SHARE का टेक्निकल एनालिसिस और हम देखेंगे कि इस शेयर में एक धमाकेदार तेज़ी कब आएगी, क्या इस शेयर में यहाँ से कोई बहुत बड़ी गिरावट आ सकती है, इस शेयर को खरीदने के बेस्ट लेवल्स कौन से रहेंगे और अंत में हम देखेंगे इस शेयर में मेरे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रह सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात आती है इस शेयर में सपोर्ट की, तो यहाँ पर आप देखो दोस्तों इस शेयर में अभी जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल है वो है 52.55 रुपीस का लेवल, मतलब ये वाला लेवल। दोस्तों ये लेवल इस शेयर के लिए पहले एक रेजिस्टेंस का काम करता था, उसके बाद दोस्तों इस शेयर ने इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दिया और जब इस शेयर में गिरावट आई तो इस शेयर ने सेम लेवल पर सपोर्ट लिया। और दोस्तों अब जब लगातार इस शेयर में गिरावट चल रही है तो मुझे लगता है ये शेयर इसी लेवल पर सपोर्ट लेगा। अगर दोस्तों ये शेयर इस लेवल के नीचे चला जाता है तो उसके बाद जो अगला सपोर्ट है इस शेयर में वो है फोर्टी सेवन रुपीज़ का लेवल, मतलब ये वाला लेवल। पर दोस्तों ये शेयर इस सपोर्ट को तोड़ के एक डाउनसाइड मूवमेंट दिखाएगा, इसकी संभावना बहुत ज़्यादा कम है। तो यहाँ पर 52.55 का लेवल ही इस शेयर के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और चांसेस है कि ये शेयर यहाँ से ही हमें अच्छी तेज़ी दिखाएगा। अगर बात आती है दोस्तों इस शेयर में रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो दोस्तों इस शेयर में ये वाला जो ट्रेंड लाइन है, ये ट्रेंड लाइन एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, क्योंकि दोस्तों इस शेयर ने इसी ट्रेंड लाइन पे आप देखो कि मल्टी टाइम रेजिस्टेंस फेस किया है। तो दोस्तों जैसे ही ये शेयर इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट करते हैं उसके बाद हमें इस शेयर में एक धमाका होते हुए दिखने को मिल सकता है। आइए अब हम देख लेते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स को लगा चुका हूँ। अगर बात आती है इस शेयर में आरएसआई की, तो यहाँ पर आप देखो दोस्तों आरएसआई इस शेयर का ओवरबॉट जोन में चला गया था और दोस्तों सबको पता है कि आरएसआई अगर ओवरबॉट जोन में चला जाता है तो उसके बाद हमें छोटा सा करेक्शन देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप देखो छोटा सा करेक्शन तो आ गया और आरएसआई में भी करेक्शन आया, पर उसके बाद भी आरएसआई और ज़्यादा वीक होता गया और अभी 44 के नज़दीक आ गया है आरएसआई। तो आरएसआई अभी हमें बहुत ज़्यादा वीक दिखाई दे रहा है और शेयर का प्राइस एक लगातार हमें डाउन ट्रेंड में देखने को मिला है। एमएससीडी में भी हमें बहुत वीकनेस देखने को मिली है। पर दोस्तों अगर यहाँ पर कोई भी हमें रिवर्सल देखने को मिलता है आरएसआई में तो एक अच्छी खरीदारी करने का मौका रहेगा। आइए अब हम देख लेते हैं मैं इस शेयर में कब एंट्री लूँगा और मेरे क्या टारगेट्स रहेंगे। पहले तो दोस्तों अगर आपने इस शेयर को हायर लेवल्स पर ख़रीदा है तो आप इस शेयर को अभी होल्ड करके चल सकते हो, क्योंकि ये शेयर सपोर्ट से तो रिवर्सल दिखाएगा। पर अगर आपको फ्रेश एंट्री लेनी है इस शेयर में तो दोस्तों मैं कहूँगा कि आप इस शेयर को तभी बाय करो जब ये शेयर ये वाला resistance trend line high volume के साथ ब्रेक करता है। उसके बाद दोस्तों शॉर्ट टर्म में ये शेयर हमें 65 से लेके 70 रुपीज़ तक के टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। दोस्तों ये तो हो गया इसका डेली चार्ट, पर अगर मैं वीकली चार्ट ओपन करूँ तो यहाँ पर आप देखो दोस्तों इस शेयर में हमें इस जोन में कोविड की गिरावट देखने को मिली थी और उसके बाद आप इस शेयर का मूवमेंट देखो कैसे अच्छी तेज़ी आती है, फिर बड़ी गिरावट, फिर तेज़ी, फिर गिरावट, फिर तेज़ी, फिर गिरावट। तो अभी वापस तेज़ी के बाद गिरावट ही देखने को मिली है। तो यहाँ पर दोस्तों एक बहुत अच्छा हमें बाइंग का ऑप्शन है, क्योंकि मैंने आपको पहले भी कहा तेज़ी गिरावट, तेज़ी गिरावट, तेज़ी गिरावट, तेज़ी और गिरावट, और अभी यहाँ से आएगी तेज़ी, क्योंकि इस शेयर का चाल ही ऐसा है दोस्तों। और अभी देखो आप दोस्तों कोविड के गिरावट के बाद ये शेयर हमें लगातार एक अप ट्रेंड में जाते हुए देखने को मिला है। तो यहाँ से ये शेयर हमें मिड टू लॉन्ग टर्म में भी अच्छे टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। इसलिए दोस्तों कोई भी डरने की बात नहीं है, गिरावट में खरीदारी का एक अच्छा मौका है। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है, क्योंकि ये एक एजुकेशनल वीडियो था। धन्यवाद।